राजस्थान में अपराधियों को पकड़ने के लिए पुलिस ने प्रदेश भर में अभियान शुरू कर दिया है डीजीपी उमेश मिश्वरा के निरदेश पर प्रदेश भर में अपराधियों और समाजिकतत्रों के विरोध में ये कारवाई शुरू की गई है यह जो अभ्यान है वो तीन दिन तक चलने वाला है पुलिस अधिकारियों के अनुसार सभी जलो में पुलीस की टीमों को भीज दिया गया है ADG Crime दिनेश MN की निग्रानी में प्रदेश भर में तीन दिवस्य तक अभ्यान चलने वाला है बूदवार से ही यानि आज सुबा से ही ये कारेकरम की शुरुआत हुई है सभी रेंज आएजी मॉनिटरिंग कर रहे हैं अस्थानिय पुलीस अधिक्षक के नतित्व में फील्ड में की जा रही कारवाई है आम्स अपकारी वा एंडी पीएस अक्ट एचेस हाड कोर अस्थाई वारंटी इनामी वा जखनी अपरादों में वांचित असमाजिक तत्वों के विरोध में ये कारवाई की जा रही है सोचल मीडिया पर गांक्स्टर को लाइक, कमेंट वा फॉलो करने वालों के विरोध में भी कारवाई की जाने वाली है इसमें पहले 25 दिसंबर को कोटा पुलीस ने एक ही दिन में ताबर तोड कारवाई कर 106 सक्रिय बदमाशों को गिरफतार किया था पुलीस की इस कारवाई में पकड़े गए बदमाशों में से एक के उपर 25 लाग का नाम घोशित था, वहीं इनमें कई हिस्ट्री शीटर्स भी शामिल हैं इनको पकड़ने के लिए कोटा पुलीस के 250 से अधिक अधिकारियों और जवानों ने शहर सहित आसपास के इलागों में ताबर तोर तलाशी की और जाकर के बदमाशों को पकड़ लिया गया कोटा पुलीस अधिक्षक शरद चौधरी ने बताया कि अपराधियों को पकड़ने की जो यह हमारी मुहीम है यह हमने शुरू की है और इन तीन दिन में हम जाते हैं प्रदेश भर के सभी अपराधियों को हम पकड़ ले और अपने प्रदेश को सुरक्षित बनाए रहने लाइक बनाए आपको बता दे कि यह जो अभ्यान है वो पुलीस द्वारा चलाया जा रहा है इस अभ्यान में हर एक मुझ्लिम को कट हर एक समाजिक तत्वों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है और पुलीस इस कोशिश में जुट चुकी है और आज से अभ्यान की शुर प्रदेश में सब ही जितने भी ऐसे क्रिमिनल से उनको पकड़ा जाए उनको पुलीस उनको सलाखों के पीछे भेजा जाए और प्रदेश में जो क्राइम का टाग लग चुका है राजस्थान में उसको हटाया जाए